जिसने भी हमारे चैनल को अभी तक लाइक नहीं किया वो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो आरक्षण घोटाला हुआ था, उसके तहत जो अड़सठ सौ लिस्ट आई थी, उसका कैसे निस्तारण होगा, सभी टीमों की 19 अक्टूबर को जो तारीख लगी हुई है उसकी क्या तैयारी है, डबल रिजर्वेशन मुद्दा जो आरक्षण मुद्दे के साथ टैग है उसमें क्या संभावनाएं हैं, क्या ओवरऑल कोर्ट के आदेश हो सकते हैं, सबसे प्रमुख बात, क्या कल कोर्ट बैठेगी या नहीं, क्या इसकी सुनवाई प्रमुखता से हो पाएगी, इन सबको जानने के लिए हमारे वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कल की सुनवाई के बारे में, जो अपना मामला तेरह एक सौ छप्पन महंत पाल बनाम अदर्स है, जिसकी सुनवाई 19 अक्टूबर को कोर्ट नंबर 18 में सीरियल नंबर एक पर पंकज भाटिया जी की बेंच में लगा हुआ है। जैसा कि सभी को विदित है, इससे पहले सुनवाई में कुछ इस तरह की बातें आई थी सामने कि पिटिशनर्स के एडवोकेट्स ने कहा था कि साहब इनकी दिवाली तक इनको ऑर्डर दे दीजिए ताकि कुछ के घर में खुशियाँ आ सकें। तो पंकज भाटिया जी ने कहा था कि हम पूरी तरह से कोशिश करते हैं। उसी के मद्देनज़र 19 अक्टूबर को कोर्ट नंबर 18 में सीरियल नंबर एक पर ही अपना मुद्दा लगा हुआ है। अब इन सब मुद्दे को समझने के लिए हम स्टेप बाय स्टेप समझते हैं, आखिर ये तेरह एक सौ छप्पन का मामला निस्तारित क्यों नहीं हो पा रहा है अभी तक, आखिर इसके पीछे क्या-क्या फैक्ट हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो आरक्षण घोटाले की बात करी गई है वो है क्या। सबसे पहले उनहत्तर हज़ार सीटों के सापेक्ष ओबीसी को 27 परसेंट आरक्षण, एससी को 21 परसेंट आरक्षण और एसटी को 2 परसेंट आरक्षण का प्रावधान है, जिसके तहत सरकार ने अपने ऑर्डर में और कोर्ट में भी लिखित रूप से क्या दिया गया है वो देखते हैं। अब ये देखते हैं कि ये क्या चीज़ है। पहली बार आधिकारिक रूप से सरकार ने जनरल ओबीसी एससी की कट ऑफ जारी करी, जिससे कि लोगों को ये लगता है कि धीरे-धीरे सरकार जो है फंसती जा रही है। अब इसमें हम पॉइंट नंबर 21 देखेंगे। ये कोर्ट के द्वारा दिया गया, कोर्ट में दिया गया हलफनामा है जो सरकार ने ऑथराइज दिया हुआ है। इसमें आप लोग देख पा रहे होंगे साफ-साफ यहाँ पे उनहत्तर हज़ार assistant teacher, the cut off marks for unreserved category is sixty seven point one one, for other backward class sixty six point seven three and schedule caste is sixty वन पॉइंट ज़ीरो वन। इसका मतलब साफ साफ है कि यूआर की जो कट ऑफ सरकार ने अदालत में अपने हलफनामे में दिया है वो 67.11 है और ओबीसी की कट ऑफ 66.73 बताइए। अब इसको सरकार या सरकारी अधिवक्ता को डिफेंड करना है कि आखिर जो इतनी कम डिफरेंस में जो ओबीसी की अट्ठारह हज़ार समथिंग सीटें बन रही हैं वो कहाँ हैं। अगर हैं तो उनको वो चीज़ें दिखानी पड़ेंगी, अन्यथा ये पूरी जो लिस्ट है वो रद्द होगी। इसके अलावा इसका कोई भी समाधान नहीं है। अब जानेंगे कि आखिर इतने कम डिफरेंस में कितनी सीटें दी गई हैं ओबीसी को, कितनी एससी को, कितनी एसटी को। ठीक है, तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे हम मान के चलते हैं तो सरकार ने लिखा हुआ है यूआर की जो कट ऑफ है वो 67.11 है, अर्थात अनरिजर्व कैटेगरी की जो कट ऑफ है 67.11। इसका मतलब जिन छात्रों के नंबर या गुणांक हम कह सकते हैं 67.11 से अधिक हैं, चाहे वो ओबीसी का हो, चाहे वो एससी का हो, चाहे वो एसटी का हो, चाहे वो महिलाएँ हों, चाहे विकलांग हो, चाहे वो जनरल कैंडिडेट हो, सब वो यूआर की कट ऑफ के अंदर हैं तो वो अनरिजर्व कैटेगरी में सेलेक्टेड होंगे। ये बात सभी लोग बहुत ध्यान से समझिए और बहुत ध्यान से समझने की ज़रूरत है कि यूआर की कट ऑफ का मतलब है कि इसके ऊपर जिन भी छात्रों के नंबर हैं वो सब अनरिजर्व कैंडिडेट माने जाएंगे। ठीक है, और इसके बाद चालू होता है ओबीसी का आरक्षण, एससी का आरक्षण और एसटी का आरक्षण, जिसके तहत, जिसके अंतर्गत हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन भी है, लेकिन उनमें इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। मुख्यतः जो अंतर है वो है यूआर की कट ऑफ 67.11, इसके ऊपर सारे अनरिजर्व कैंडिडेट, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का हो, और इसके नीचे हमारा कैटेगरी रिजर्वेशन आता है। अब चलते हैं हम अपने अगले बिंदु पर कि यूआर की कट ऑफ के ऊपर कितना है, कितने छात्र ने लिए हैं, कितने छात्र ने नहीं लिए हैं, जिससे कि ये मुद्दा पेचीदा होता जा रहा है। अब ये देखिए, ये भी एक कोर्ट का ऑर्डर है या कोर्ट के मेमोरीज में सेव है। इसमें साफ-साफ अगर देख पा रहे हैं आप तो यहाँ पे कॉलम नंबर वन है कैटेगरी, जिसमें ओबीसी, एससी, एसटी का जिक्र किया गया है। कॉलम नंबर टू में जिसको ए नाम दिया गया है वो कहता है actual number of seat allotted in the 69,000 recruitment percentage. That means यहाँ पे लिखा हुआ है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में एक्चुअल नंबर ऑफ सीट कितनी अलॉटेड हैं।
तो ओबीसी की देख पा रहे हैं आप 26.95 परसेंट लिखा हुआ है, 0.05 परसेंट इसमें हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन कट चुका है, तो हम उस पर जिक्र नहीं करते हैं। तो यहाँ पे ओबीसी की 26.95 परसेंट रिजर्वेशन दिया गया है, जिसके तहत उनहत्तर हज़ार सीटों के सापेक्ष हमारी ओबीसी की सीटें अठारह हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे सीटें आ रही हैं, एससी की चौदह हज़ार पाँच सौ उनसठ सीटें आ रही हैं और एसटी की एक हज़ार तीन सौ चौवन सीटें आ रही हैं। ठीक है, इस टेबल को बहुत ही ध्यान से समझिएगा और पूरी ही चीज़ आपको एकदम क्लियर हो जाएगी कि आखिर मुद्दा क्या है और कौन सी टीमें अपने मुद्दों से भटक चुकी हैं। टेबल नंबर टू पे चलेंगे, इसमें कॉलम नंबर टू पे जिसको बी नाम दिया गया है, reserve candidates having more than or equal to sixty seven point one one marks like MRC meritorious reserve candidate. इसका मतलब है कि वो कैंडिडेट जो रिजर्व कैटेगरी के हैं और उनके मार्क्स 67.11 या इससे ज़्यादा हैं। इसका मतलब कहने का है कि वह कैंडिडेट जिन वह रिजर्व कैंडिडेट मतलब ओबीसी के, एससी के, एसटी के, वह कैंडिडेट जिनके मार्क्स 67.11 हैं या इससे ज़्यादा हैं, तो वो कितने कैंडिडेट हैं कैटेगरी के जिनके मार्क्स इतने हैं। तो टोटल कैंडिडेट बने जिनके 67.11 से ज़्यादा हैं, ओबीसी के हैं अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अठहत्तर, एससी के हैं चार हज़ार सात सौ बयालीस और एसटी के 52 कैंडिडेट हैं। मीन्स अगर टोटल देखें तो तैंतीस हज़ार सात सौ बहत्तर कैंडिडेट ऐसे हैं कैटेगरी के जिनके नंबर 67.11 या इससे अधिक हैं। तो यहाँ साफ तौर से आप देख पा रहे हैं कि ओबीसी के कैंडिडेट जो हैं जिनके मार्क्स 67.11 या उससे ज़्यादा हैं वो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अठहत्तर हैं। तो हम सबसे पहले ओबीसी की बात कर लेते हैं, क्योंकि ओबीसी में माना जाता है सबसे ज़्यादा ही आरक्षण घोटाला हुआ है। तो ओबीसी के अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अठहत्तर छात्र ऐसे हैं जिनका गुणांक 67.11 है या उससे अधिक है। ठीक है, अब कॉलम नंबर चार पे चलते हैं जिसका नाम सी दिया गया है। ये कहता है MRC candidates actual selected in UR category. इसका मतलब एमआरसी कैंडिडेट वो जो यूआर कैटेगरी में सेलेक्ट हुए हैं, तो वो है तेरह हज़ार सात कैंडिडेट। तो आप देख पा रहे हैं कि यहीं पे एक बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट हो गया है, क्योंकि ओबीसी के अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अठहत्तर कैंडिडेट ऐसे थे जिनका सिलेक्शन या जिनका गुणांक 67.11 या इससे अधिक है, तो भाई जिसका अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अठहत्तर कैंडिडेट ऐसे हैं जिसका गुणांक sixty seven point one one या इससे अधिक हैं, तो भाई सब सरकार ने इसको यूआर की कट ऑफ sixty seven point one one जारी करी, तो इसके ऊपर अट्ठाईस हज़ार कैंडिडेट हैं, तो भाई अट्ठाईस हज़ार कैंडिडेटों को अनरिजर्व कैटेगरी में शामिल करना चाहिए था, जबकि शामिल किया कितना गया है? शामिल किया गया है तेरह हज़ार सात कैंडिडेटों को। इसका मतलब अब हम अपने अगले कॉलम पे चलते हैं, कॉलम नंबर डी, जिसे कहा गया है MRC candidate who have been illegally treated as, illegally मतलब गलत तरीके से ट्रीटेड एज रिजर्व कैटेगरी। अब देखिए, क्योंकि कॉलम नंबर बी और कॉलम नंबर सी का ही डिफरेंस निकाल के हम कॉलम नंबर डी में डाल रहे हैं। कहने का मतलब अट्ठाईस हज़ार कैंडिडेट, अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अठहत्तर कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको यूआर कैटेगरी में होना चाहिए था, क्योंकि इनके गुणांक सड़सठ दशमलव ग्यारह से ज़्यादा हैं, लेकिन यूआर कैटेगरी में कितनों को सिलेक्शन मिला? तेरह हज़ार सात को। तो बाकी कैंडिडेट कहाँ गए? तो बाकी जो कैंडिडेट थे, जो पंद्रह हज़ार नौ सौ इकहत्तर बचे, वो इनने ओबीसी की कैटेगरी में रख दिया। सही है, जबकि पंद्रह हज़ार नौ सौ इकहत्तर कैंडिडेट भी यूआर में होने चाहिए थे, नहीं हुए। सही है, तो अब पंद्रह हज़ार नौ सौ इकहत्तर कैंडिडेट इनने कहाँ शामिल किए? जो हमारी अठारह हज़ार, जो हमारी अठारह हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे सीटें थी वहाँ पे। तो एक्चुअल में तो हमें भाई अठारह हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे सीटें मिलनी चाहिए थी ओबीसी को, लेकिन क्या किया गया, दो हज़ार छः सौ सत्ताईस कैंडिडेट वह हैं जो यूआर की कट ऑफ से नीचे थे, तो उनको शामिल कर दिया अठारह हज़ार में, और बाकी पंद्रह हज़ार नौ सौ इकहत्तर कैंडिडेट वो हैं जो यूआर में जाने चाहिए थे और वो भी इनने ओबीसी में शामिल कर दिए। तो जो एक्चुअल में आरक्षण जो मिला ओबीसी को, वो दो हज़ार छः सौ सत्ताईस कैंडिडेटों को मिला, और दो हज़ार छः सौ सत्ताईस कैंडिडेट वह हैं जो यूआर की कट ऑफ से नीचे हैं, जबकि यूआर की कट ऑफ के नीचे ओबीसी को अठारह हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे कैंडिडेट होने चाहिए थे, और हैं कितने? दो हज़ार छः सौ सत्ताईस। मतलब ये डिफरेंस जो है लगभग लगभग पंद्रह हज़ार सीटों का या सोलह हज़ार सीटों का आ रहा है।
ठीक है, इसी प्रकार एससी में भी किया गया है। एससी में भी कुल चार हज़ार सात सौ बयालीस कैंडिडेट यूआर की कट ऑफ के ऊपर थे और यूआर की कट ऑफ में सिर्फ सत्रह सौ तिरपन कैंडिडेटों को यूआर में शामिल किया, बाकी दो हज़ार नौ सौ नवासी कैंडिडेटों को एससी कैटेगरी में ही शामिल कर दिया। तो कुल मिला के आप अगर समझ पा रहे हैं तो ये बहुत ही बड़े स्तर का घोटाला सामने आ रहा है और जिसको ये टेबल समझ में नहीं आ रही है या इस टेबल से क्या आंकड़े निकल के आ रहे हैं, वो इस वीडियो को दोबारा देखें, पॉज करके समझने की कोशिश करें, आप लोग को बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि मुद्दा है क्या, कि, कि हम चाहते क्या है और हम कर क्या रहे हैं, सब चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी। इस टेबल को जो समझ गया तो वो आप बिल्कुल समझ सकते हैं कि क्या है। ये कोर्ट में मेंशन है, कोर्ट के ऑर्डरों में भी मेंशन है और जो भी जज साहब ऑर्डर देख रहे हैं या इस समय प्रेजेंटली वो केस को टेकअप करे हुए हैं, वो उन सब के पास ये सारी डिटेल्स हैं। ठीक है, और एक चीज़ आप लोग बिल्कुल अपने माइंड में बैठा लीजिए कि जो भी कोर्ट ऑर्डर देगी वो अंतिम सुनवाई के तहत नहीं देती है। कोर्ट शुरू से लेकर लास्ट तक जो भी ऑर्डर पास हुए हैं, जो भी डॉक्यूमेंट पुटअप किए गए हैं, उन सब की स्टडी करने के बाद ही कोई ना कोई डिसीजन देगी। तो ये ये टेबल बहुत ही प्रमुख रोल प्ले करेगी ओबीसी एससी कैंडिडेटों के लिए कि जब इस तरह का आंकड़े सामने आ रहे हैं तो ये बहुत ही स्थिति ख़राब कर देंगे। और साथ में ही जो ये वाला डिक्लेरेशन है सरकार ने जो दिया है कि यूआर की कट ऑफ 67.1 खुद ही डिक्लेयर किया उनने, तो इसको डिनाई नहीं कर पाएंगे वो कभी। ठीक है, तो ये दो चीज़ें हैं प्रमुखता से इस टेबल को आप समझने की कोशिश करिएगा कि एक्चुअल में हमें ओबीसी को कितनी सीटों का नुकसान हुआ है और एससी को कितनी सीटों का नुकसान हुआ है। ठीक है, अब जो यहाँ पे एक चीज़ और समझने की कोशिश करेंगे कि जब यूआर की कैटेगरी में जाने चाहिए थे अट्ठाईस हज़ार कैंडिडेट, लिए गए तेरह हज़ार कैंडिडेट। ठीक है, तो इसका मतलब पंद्रह हज़ार कैंडिडेट जो और लेने थे उनकी जगह कौन आया? उनकी जगह आया जनरल के कैंडिडेट, सामान्य के।
इसी तरह वो कैंडिडेट एससी के उनकी जगह भी सामान्य कैंडिडेट आए। कुल मिला के जितनी सीटें ओबीसी एससी की हटाई, जो कि पंद्रह हज़ार नौ सौ इकहत्तर कैंडिडेट ओबीसी के यूआर में जाने चाहिए थे, दो हज़ार नौ सौ नवासी कैंडिडेट एससी के यूआर में जाने चाहिए थे, अट्ठाईस कैंडिडेट एसटी के यूआर में जाने चाहिए थे। तो कुल कैंडिडेट अठारह हज़ार नौ सौ अट्ठासी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको यूआर में जाना चाहिए था, क्योंकि इनके नंबर इनके नंबर जो हैं यूआर की कट ऑफ से ज़्यादा हैं। तो जब ये कैंडिडेट यूआर में गए नहीं, ये अपनी कैटेगरी में आ गए, तो अठारह हज़ार नौ सौ अट्ठासी कैंडिडेट कौन से हैं जो इनकी जगह हैं? वो सामान्य जाति के हैं। यहाँ कोई जातिवाद नहीं चल रहा है, लेकिन जो भी सिस्टमेटिक या जो भी मिस्टेक हुई है डिपार्टमेंट से, मैं उसको क्लियर करना चाह रहा हूँ, ताकि आप लोग बिल्कुल समझ से काम करें कि कौन सी टीम क्या काम कर रही है, किसको नुकसान है, किसको फ़ायदा है। ठीक है, अब यहाँ पे हम कुछ बातें करते हैं कुछ टीमों की, जो टीम एक दूसरे पे एलिगेशन कर रही है या अंतिम दौर में आ, अपने एडवोकेट्स के लिए सहयोग के लिए अपील कर रहे हैं। तो एक टीम है अमरेंद्र भाई की, विजय भाई की, जो कि लगातार अड़सठ सौ के लिए संघर्ष कर रहे हैं। हर तरह से उनका प्रयास रहता है कोर्ट के अंदर किसी तरह मुद्दा निपट जाए, कोर्ट के बाहर ये किसी तरह से मुद्दा निपट जाए, हर तरह से वो अपने संघर्ष में लगे हुए हैं। तो एक टीम अमरेंद्र भाई की है, एक टीम आयोग टीम है जिसको प्रदीप बघेल जी, राहुल मौर्य जी, मनोज प्रजापति भाई लगे हुए हैं। उनका भी अपना स्टंट क्लियर है कि उनको क्या चाहिए, उनको भी कुल मिला के अड़सठ सौ सीटें चाहिए। अब यहाँ अगर प्रमुखता से देखें, अड़सठ सौ सीट जो ओबीसी एससी की आई हैं, और आनी कितनी चाहिए थी, और आनी चाहिए थी अठारह हज़ार नौ सौ अट्ठासी सीट्स, अठारह हज़ार नौ सौ अट्ठासी सीट्स आनी चाहिए थी, लेकिन आई कितनी है सिर्फ अड़सठ सौ। क्योंकि यहाँ पे देख पा रहे होंगे अठारह हज़ार नौ सौ अट्ठासी कैंडिडेट वो हैं जिनको यूआर में होना चाहिए था, लेकिन है ही नहीं वो। ठीक है, तो S C S T O B C की सब मिला के अठारह हज़ार नौ सौ अट्ठासी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको यूआर में होने चाहिए थे, और जबकि सरकार ने सिर्फ अड़सठ सौ कैंडिडेटों की सीट निकाल के जो है इस स्कैम से अपना पल्ला झाड़ लिया है। तो एक अमरेंद्र भाई की टीम है, एक प्रदीप बघेल जी की टीम है, एक भास्कर भाई सुशील जी की टीम है और एक जनरल की टीम है सामान्य जाति की। वो ये कहते हैं कि जब अड़सठ सौ सीटें दी गई हैं तो भाई अड़सठ सौ सीटें सामान्य जाति को भी दी जाएं, जनरल कैंडिडेट्स को। तो अब इस टेबल से मैं आप, आपको इसमें और कुछ नहीं समझाऊंगा। इस टेबल से आप लोग समझ जाएंगे कि एक्चुअल में जनरल वालों का क्या लोकस है, एससी वालों का क्या लोकस है और एसटी वालों का क्या लोकस है। और अगर अब भी आप सभी लोग अड़सठ सौ सीट के पीछे भाग रहे हैं या अड़सठ सौ टीम को सपोर्ट करना चाह रहे हैं तो वो लोग सपोर्ट करें जो सिर्फ अड़सठ सौ की लिस्ट में है, ठीक है। जो अड़सठ सौ की लिस्ट में नहीं है वो भास्कर भाई को सपोर्ट करें, क्योंकि ये सारे डॉक्यूमेंट्स उन्हीं के द्वारा, उन्हीं की पिटिशंस से कहीं ना कहीं कनेक्टेड हैं, ठीक है। जो लोग ये समझ रहे हैं कि मेरा अड़सठ सौ में नहीं हुआ है, वो नहीं हो पाएंगे या और कहीं कोई रास्ता नहीं है, तो इस टेबल से आप बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगा आपको कि जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं उनको लगभग लगभग पंद्रह हज़ार नौ सौ इकहत्तर कैंडिडेट और चाहिए अगर इस चीज़ को पूरा करना है तो, ठीक है। और दो हज़ार नौ सौ अट्ठासी कैंडिडेट एससी के चाहिए जिससे कि उनका रिजर्वेशन पूरा हो सके। तो ये मिला के सत्रह हज़ार अठारह हज़ार candidate O B C S C के हैं, जबकि लिस्ट सिर्फ अड़सठ सौ की आई है। तो आप लोग ये समझने की कोशिश करें, दस हज़ार कैंडिडेट और आने चाहिए थे जो कि सरकार ने नहीं डिक्लेयर किए। क्यों नहीं किए हैं ये लोग, आप लोग बिल्कुल समझ चुके होंगे अभी तक कि इस मुद्दे में आखिर हुआ क्या है। इस मुद्दे में सिर्फ यही हुआ है कि साहब हमें दे दें, बाकी रहने दें। जिस जिस की अपनी अपनी पहुंच है, अपनी अपनी मीटिंगें करी गई, सिर्फ उन्होंने सिर्फ अपने ही फ़ायदे दिखाए कि साहब इतने कैंडिडेट हैं हमारे, इतने लोगों का कर दीजिए, आप भी बच गए, हम भी बच गए, ठीक है। तो मुझे इसके बारे में किसी के ऊपर, किसी भी टीम के ऊपर कटाक्षेप नहीं करना है कि वो क्या कर रहे हैं। इस टेबल को देखते ही आप समझ जाएंगे कि जनरल वालों का क्या लोकस है, कि जनरल वाले एक्चुअल में उनको इस केस में कुछ महत्व मिलेगा भी या नहीं मिलेगा, इस टेबल से आप वो भी समझ जाएंगे। दूसरी चीज़, जो अड़सठ सौ में सेलेक्टेड हैं या अड़सठ सौ की लिस्ट में हैं, वो बेशक अमरेंद्र भाई, विजय भाई, कोर्ट की टीम, आयोग की टीम, जो प्रदीप बघेल, राहुल मौर्य जी लगे हुए हैं, उनको सहयोग करें जो अड़सठ सौ में शामिल हैं। जो अड़सठ सौ में शामिल नहीं हैं वो इस टेबल से बिल्कुल माइंड में सेट कर लें कि होगा तो इतनों पर ही होगा, अड़सठ सौ पे नहीं होगा।
अड़सठ सौ का अगर इतने पे होगा, पंद्रह हज़ार नौ सौ इकहत्तर ओ बी सी की, दो हज़ार नौ सौ नवासी एस सी की अगर सीटें मिलती हैं तभी होगा, अदरवाइज़ नहीं होगा। और हाँ, इतनी सीटें मिलेंगी तो सबसे पहले अड़सठ सौ का ही होगा, उसके बाद भी कैंडिडेट बचेंगे, लेकिन गुणांक के घटते क्रम में अगर देखेंगे तो सबसे पहले नाम है वो अड़सठ सौ की लिस्ट में जो चयनित तो नहीं आएँगे, उसके बाद और डिसेंडिंग ऑर्डर में आएँगे नीचे। लेकिन यही एक विकल्प है कि इतनी सीटें सरकार को देने पड़ेंगी, और अगर नहीं देना चाहती है तो लिस्ट को रिविजिट करें, गुणांक वाइज डिक्लेयर करें, कैटेगरी वाइज डिक्लेयर करें, और जितने नई लिस्ट में आते हैं उनको रखे, और अदरवाइज़ दूसरों को जो इलीगली तरीके से या गलत सिलेक्शन प्रोसीजर की तरह से ये सेलेक्ट हो गए उनको बाहर कर दिया जाए। ठीक है, तो जो लग चुके हैं वो तो बाहर होने से रहे, तो अब सरकार को इतने देने पड़ेगी, और नहीं देती है तो आप लोग समझ सकते हैं कि और क्या विकल्प हैं। तो जो अड़सठ सौ सीटों में सेलेक्टेड हैं वो उन सभी से अनुरोध है, वो अमरेंद्र भाई, विजय भाई, प्रदीप बघेल, मनोज प्रजापति जी, उनको सहयोग करें। और जो अड़सठ सौ में सेलेक्टेड नहीं है और जो बाकी कोर्ट केस उसमें हैं वो भास्कर भाई, सुशील भाई को सहयोग करें, खुल के सपोर्ट करें, क्योंकि ये एक टेबल कोर्ट में मेंशन है, इसके अलावा कोर्ट कहीं नहीं जाने वाली है। अगर आपको लग रहा है कि वो अड़सठ सौ दे के केस को बंद कर देगी तो ये जो टेबल है या जो डेटा प्रोवाइड कराया गया है वो सफिशिएंट है कोर्ट को कि वो किस दिशा निर्देश को जारी करेगी। और ये इस टेबल को देख के आप समझ सकते हैं। और कोई भी जज हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट का जज हो, चाहे हाई कोर्ट का हो, चाहे वो चीफ जस्टिस हो, इन चीज़ों को, फैक्ट्स को डिनाई नहीं कर सकता कोई भी। जो फैक्ट्स लगे हैं, जो लिस्ट लगी हैं, उसको वो डिनाई नहीं कर सकते। हाँ, देर हो सकती है लेकिन अंधेर नहीं हो सकती। आज नहीं तो कल इन चीज़ों पे डिसीजन आएगा। अगर सरकार अठारह हज़ार सीटें नहीं देती है तो कुछ ना कुछ बीच का रास्ता निकाल के इस मैटर को बंद करेगी, और वो बीच का रास्ता आप लोग सभी समझते हैं। इसलिए सभी लोग जिस जिस टीम से संबंधित हैं उनको अवश्य ही सहयोग कर दीजिए। अड़सठ सौ वाले अड़सठ सौ को सहयोग कर दीजिए। अड़सठ सौ के अलावा जो भी बचे हुए साथी हैं वो भास्कर भाई, सुशील भाई को सहयोग करें। और अब बात जो है एक डबल रिजर्वेशन की आ गई है इसमें कि कुछ जनरल के साथियों ने ये उसमें केस किया है, साथ में टैग है कि जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं उनने और एससी के कैंडिडेट हैं उनने डबल रिजर्वेशन लिया। ये डबल रिजर्वेशन क्या है? उनका मानना है कि उन लोगों ने टेट में भी आरक्षण लिया है, नंबरों में छूट ली है, और A T R E exam हुआ है उसमें भी नंबरों में छूट ली है। तो आखिर ये मुद्दा क्या है? क्या ऐसा है? क्या उनका लोकस इस केस में बनता है? तो इसको जानने के लिए हम एक चीज़ प्रमुखता से देखते हैं कि ये उनहत्तर हज़ार भर्ती के लिए एक जियो जारी किया गया था, जिसमें लिखा हुआ है शासनादेश संख्या 2056 स्लैश एक दिसंबर 2018 को जारी किया गया था। ये बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालय में सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 का आयोजन करने के लिए दिशा निर्देश है। मतलब जो A T R E exam कराया गया है ये उसके दिशा निर्देश हैं। ऐसे टी ई टी में भी दिशा निर्देश हैं। टी ई टी भी एक क्या है, क्वालिफाइंग पेपर है, सिर्फ पात्रता परीक्षा है। ऐसे ही ये A T R E exam जो कराया गया, इसमें भी आप लोग यहाँ देख पा रहे होंगे साफ तौर पे परीक्षा परिणाम के पॉइंट नंबर टू में सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा उत्तीर्ण करना किसी व्यक्ति को भर्ती स्लैश रोजगार के लिए अधिकार नहीं होगा। इसका मतलब यह नहीं कि आपने भर्ती पास कर लिया और आप नौकरी के लिए क्लेम करें, क्योंकि यह नियुक्ति के लिए केवल पात्रता मापदंडों में से एक है। मतलब यह है कि आपको इसको पास करना अनिवार्य है। उसके बाद जब भी वैकेंसी आएगी, इसमें कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि उनहत्तर हज़ार सीटें हैं। इसमें लिखा जरूर होता है भर्ती के सापेक्ष करेंगे, सीटें घट सकती हैं, बढ़ सकती हैं, लेकिन यह एक पात्रता परीक्षा है, आपको इसको पास करना पड़ेगा। उसके बाद जो उनहत्तर हज़ार का विज्ञापन जारी होगा, जिसमें जिसके भी नंबर जुड़ेंगे, वो फाइनल विज्ञापन है। कहने का मतलब यह है कि टीईटी पात्रता परीक्षा है, आपको उसको पास करना पड़ेगा, तब आप अगले प्रोसीजर के लिए जाएंगे। एटीआरई एग्ज़ाम भी एक पात्रता परीक्षा है, इसको आपको पास करेंगे, उसके बाद आप अगले स्टेप पे जाएंगे। और अगला स्टेप जो है वो आपका फाइनल मेरिट का है। ये नहीं है कि अगर हाँ, अगर आप कहें कि साहब प्री एग्ज़ाम है कि मेन एग्ज़ाम है कि इंटरव्यू है, तब आप उसमें ज़रूर दे सकते हैं। वो भी जो नियमावली है वो सिर्फ यूपी पीएससी में लागू है और किसी भर्ती में ऐसा सिस्टम नहीं है कि डबल रिजर्वेशन है कि ट्रिपल रिजर्वेशन है। और जहाँ पे भी पात्रता परीक्षा या क्वालिफाइंग एग्ज़ाम की बात आएगी, वहाँ पे रिजर्वेशन या डबल रिजर्वेशन की बात ही नहीं होती है। ठीक है, तो ये जो जियो है इसमें साफ साफ लिखा हुआ कि एटीआरई परीक्षा एक पात्रता परीक्षा है, इसके लिए आप क्लेम नहीं कर सकते साहब कि हमें इस पर नौकरी मिली।
हाँ, क्लेम किस पे करनी कर सक क्लेम कर सकते हैं, जो इसमें पास होने के बाद जो हमारे गुणांक बने हैं, अगर आप उस गुणांक में आ रहे हैं और आपको नहीं लिया गया है तो आप बेशक क्लेम कर सकते हैं। और वही मुद्दा जो है तेरह एक सौ छप्पन वाला अभी तक चल रहा है। अब इसमें कुछ लोगों ने इतना बुरी स्थिति कर दी है कि आप समझ नहीं पा रहे हैं। अड़सठ सौ की लिस्ट आई, अड़सठ सौ वाले अपनी टीम में लग गए कि साहब अड़सठ सौ दे दीजिए, बाकी का हो या ना हो। तो आप लोग मेरी उस टेबल से समझ गए होंगे कि आखिर है क्या मामला। ठीक है, कुल मिला के प्रमुखता से अगर मैं बात करूँ तो कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिसको डिस्क्लोज़ करना अभी सही नहीं है, वक्त आने पर उनको भी डिस्क्लोज़ किया जाएगा। तो पहला मुद्दा यह है कि कुल आरक्षण घोटाला अठारह हज़ार समथिंग सीटों का हुआ है, O B C S C मिला के। इन सबको छुपाने के लिए सरकार ने अपनी अड़सठ सौ सीटें देकर कुछ प्रमुख नेतागणों को करते हुए इस मुद्दे को दबाने की कोशिश करी, लेकिन भास्कर भाई सुशील भाई लगातार लड़ते आ रहे हैं, जिसके तहत ये मुद्दा अभी भी कोर्ट में चल रहा है। और माना यही जा रहा है कि जब तक सरकार पूरा रिजर्वेशन नहीं देगी या कोई बीच का रास्ता नहीं निकालेगी, तब तक ये मुद्दा नहीं निपटने वाला है। और साथ ही अड़सठ सौ की जो लिस्ट है उस पर भी नियुक्ति नहीं होगी, क्योंकि कोई भी जज कोई भी जज ऑन द स्पॉट जो फैक्ट्स हैं उसके बिहाफ पे कोई भी ऑर्डर या गाइडलाइंस जारी नहीं करती। वो अपने पुराने जजमेंट्स देखती है, पुराने किन किन जजों ने स्टेटमेंट दिए हैं, क्या क्या ऑर्डर पास हुए हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट मेंशन है, क्या क्या एफिडेविट्स लगे हुए हैं उसमें, तब जाके वो कहीं ऑर्डर डिलीवर्ड होता है। ऐसा नहीं है कि आप गया आपने कह दिया साहब ऐसा है कि वैसा है कि अड़सठ सौ सीटों में रिजर्वेशन पूरा हो रहा है तो आप अड़सठ सौ सीटों के लिए गाइडलाइंस दे दी, ऐसा नहीं है। अब एक और प्रमुख मुद्दा है जो कि बहुत चर्चित है, मोहिनी तिवारी एंड अदर्स में सरकार से काउंटर मांगा गया था कि आप सोमवार तक काउंटर जमा कर दीजिए, और एट प्रेजेंट आज मंगलवार है, अभी तक सरकार ने कोई भी अपना काउंटर सबमिट नहीं किया। माना ये जा रहा है कि ऑन द स्पॉट सरकार डाइस पर काउंटर पुटअप करेगी। अब इसमें जनरल के साथ ही कहेंगे साहब कि काउंटर आया है, हमें दो दिन का समय दिया जाए, हम रिजॉइंडर जमा करेंगे इसमें। तो इसमें कोई ऐसी बात है नहीं, क्योंकि ये जो आपको सामने दिख रहा है इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि ए टी आर ई भी एक पात्रता परीक्षा है, टी टी एक आल्सो पात्रता परीक्षा है, तो आप इसमें डबल रिजर्वेशन वाली बात कर ही नहीं सकते। तो जो मोहिनी तिवारी एंड अदर्स वाले जो केस हैं या इससे रिलेटेड जो भी केस हैं सब डिस्पोज ऑफ हो जाएंगे। इसमें किसी को कोई समझने की ज़रूरत नहीं है। और जो भी जो भी साथी डबल रिजर्वेशन या जनरल की सीट्स को दिलाने की बात कर रहा है वो बिल्कुल फेक है, नहीं कर सकते आप। कोर्ट हमेशा फैक्चुअल चीज़ों पे बात करती है। आप ये नहीं कह सकते कि साहब डबल है कि ट्रिपल है। फैक्ट्स क्या हैं, क्या आपके सामने केसेस हैं, कितने ऑर्डर्स हैं, क्या-क्या आपने गाइडलाइंस जारी करी हैं, उनके तहत ही सारे काम होंगे। ठीक है, तो जो डबल रिजर्वेशन वाला मुद्दा है या जो कह रहे हैं कि जनरल को सीट दें, वो उनका कोई लोकस नहीं है। मैंने आपको बिल्कुल एकदम स्पष्ट रूप से बता दिया गया। जो भी साथी इन चीज़ों में अभी भी अपने आप को रोके हुए हैं कि साहब हमें कुछ मिल जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला इन चीज़ों में। आप लोग एकदम समझ जाइए, जो भी आपको इस चीज़ों से भ्रमित करने की कोशिश करे आप उससे अपना बाइकआउट कर लीजिए। ठीक है, क्योंकि जो एक रूल है, जो गाइडलाइंस हैं, उनको ही फॉलो करना पड़ेगा, चाहे सरकार हो चाहे कोर्ट हो। कोर्ट से बड़ा कोई चीज़ नहीं है। ठीक है, आप यहाँ से मान लीजिए किसी वजह से हार गए, आप सोचेंगे सुप्रीम कोर्ट में हम केस करके डबल रिजर्वेशन उठा लें, वहाँ भी इन चीज़ों पे आप नहीं निकाल पाएंगे। ठीक है, तो उन चीज़ों से आप लोग छूटिए। अब खाली एक ही प्रमुख मुद्दा है कि ओबीसी एससी का रिजर्वेशन स्कैम। अब सरकार के पास सिर्फ दो रास्ते हैं कि टोटल सीट है जितना को घोटाला हुआ है अठारह हज़ार नौ सौ अट्ठानवे, उतनी सीट देनी पड़ेंगी। अगर नहीं देती है तो कोई बीच का रास्ता निकाले। अगर बीच के रास्ते में भी नहीं समझौता हो पा रहा है तो सिर्फ कोर्ट एक ही ऑर्डर देगी और वो एक फाइनल ऑर्डर है। तीन प्रकार के मैं आपको ऑर्डर बता रहा हूँ। पहला ऑर्डर कि अठारह हज़ार समथिंग जो seat OBC plus SC की घोटाले में हुई हैं, उतनी सीटें दी जाएं। अब क्योंकि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है कि उनहत्तर हज़ार से एक सीट ज़्यादा दे नहीं सकते, तो ये सीटें तो देंगे नहीं, चाहे अड़सठ सौ हो चाहे अठारह हज़ार। अब दूसरा ऑप्शन क्या है कि जितने भी इलीगल तरीके से यहाँ पे अठारह हज़ार समथिंग और भर और बच्चे शामिल कर लिए गए जनरल के, उनको बाहर किया जाए और इतने ही कैंडिडेट उसमें रखे जाएं। तो ये भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो सेलेक्टेड हो चुका है, जो चार साल से नौकरी कर रहा है, वो निकलने से रहे, वो बाहर नहीं हो सकते, ना ही उनको सरकार ने अभी तक बाहर करने की कोशिश करी।
तो तीसरा क्या है? तीसरा कोर्ट ये इंस्ट्रक्शन दे सकती है कि लिस्ट को रिविजिट करो, रीड्रॉ करो, लिस्ट रद्द करते हुए दोबारा आरक्षण नियमों का पालन करते हुए लिस्ट जारी करें और जितने भी कैंडिडेट उसमें सेलेक्ट होंगे साफ-साफ लिखा हो कि ये उसकी जाति है, ये इस कैटेगरी में सिलेक्टेड हुआ है, ये इसका गुणांक है। नई लिस्ट बनाई जाए, सारे ही केसों का जितने भी मुद्दे हैं सब का कटाक्षेप हो जाएगा। नई लिस्ट बनाते ही सारे मुद्दे हों, चाहे अड़सठ सौ हों, चाहे अठारह हज़ार हो, चाहे डबल रिजर्वेशन हो, चाहे कोई ऐसा भी, सारे मुद्दे अपने आप खत्म हो जाएंगे। ठीक है, अब सरकार के ऊपर ये रह गया कि वो दोबारा लिस्ट बना के जितने लोग वो अंदर हो रहे हैं उनको अंदर किया जाए, जितने बाहर हो रहे हैं उनको बाहर किया जाए। तो ये, ये अब सरकार के ऊपर है, सरकार क्या अपना प्रपोजल लेके आती है, क्या जजमेंट देगा कोर्ट। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिएगा, कोर्ट फैक्चुअल चीज़ों पे ज़्यादा विश्वास करती है, ओरल चीज़ों पे नहीं। इसलिए पिछली डेट पे भी जज साहब ने कहा था कि जो भी चीज़ देनी है सरकार को एफिडेविट के थ्रू दीजिए। अब करना क्या चाह रहे हैं, तो ये मेरी आप लोगों से विनम्र अनुरोध है कि जो डबल रिजर्वेशन बेस पे केस पे जो भी आपको भ्रामक तथ्य बताए जा रहे हैं वो सब मिथ्या है, सब झूठ हैं, उनमें कुछ नहीं होना है। और जो भी इन चीज़ों पर रुका हुआ है कि हाँ मेरा इसमें हो जाएगा, डबल रिजर्वेशन से जनरल वालों को सीटें मिल जाएंगी या याची लाभ मिल जाएगा उनको, तो ऐसा नहीं होने वाला है। होगा क्या, मैंने आपको बता दिया कि जो स्कैम हुआ है या घोटाला हुआ है वो O B C S C छात्रों के साथ हुआ है। जो भी होगा उनके साथ होगा, उनको अंदर लिया जाएगा तो कुछ लोग बाहर भी जा सकते हैं या कुछ अलग से पोस्ट क्रिएट करी जाएंगी या जैसा भी है, कुल मिला के उन्हीं छात्रों का होना है जो रिजर्व कैटेगरी के हैं। You are candidates का अभी इसमें कोई लोकस नहीं है, ना लोकस बनता है। और अगर ऑन the spot dice पे भी सरकारी वकील साहब ने मोहिनी तिवारी एंड अदर पे काउंटर रख भी दिया या दे दिया तो वो भी ऑन the day dispose हो जाएगा, क्योंकि पूरा मामला साफ है कि दोनों ही एग्ज़ाम जो हैं क्वालिफाइंग एग्ज़ाम है, वो किसी नौकरी के लिए आपको परमिट नहीं कर सकते। ठीक है, तो जब दोनों ही क्वालिफाइंग एग्ज़ाम है तो उसमें डबल रिजर्वेशन का बात ही नहीं आती है। तो जाहिर सी बात है जितने भी डबल रिजर्वेशन या और मुद्दे हैं वो सारे इससे संबंधित मुद्दे सब डिस्पोज ऑफ हो जाएंगे। सिर्फ एक ही मुद्दा रिजर्वेशन का बचेगा जिसके तहत सरकार फंसेगी और उनको कहीं ना कहीं बीच का रास्ता निकालना पड़ेगा। अदरवाइज़ पूरी लिस्ट को रद्द करते हुए दोबारा लिस्ट बनानी पड़ेगी और जितने अनरिजर्व कैंडिडेट सेलेक्टेड हुए हैं गलत तरीके से उनको बाहर किया जाएगा और उनको अंदर किया जाएगा। अब इसमें कुछ फैक्चुअल चीज़ें मैंने आपको डिस्क्लोज़ नहीं करी हैं, वो मैं कल जब भी कोर्ट की सुनवाई होगी उसके बाद आपको पूरा डिस डिस्पोज कर दूंगा, सबको क्लियर कर दूंगा कि आखिर मामला है क्या, क्या टीमें चाह रही हैं, क्या करना चाह रहे हैं और किसकी टीम में कितना दम है। ठीक है, मैंने पहले भी एक पोस्ट किया था कि बहुत जल्दी सभी टीमों का खुलासा करूंगा, लेकिन वो किसी कारणवश मैं नहीं आ पाया पारिवारिक समस्या के कारण। लेकिन कल जो भी कोर्ट में होगा, जहाँ जहाँ तक मुझे उम्मीद है कल कोर्ट की सुनवाई नहीं हो पाएगी और ये मामला दिवाली के बाद जाएगा। सबको निराशा हाथ लगने वाली है इस हफ्ते। जिस लोगों की उम्मीदें हैं वो अपनी उम्मीदें बनाए रखें। हालांकि कल कोर्ट में सुनवाई नहीं हो पाएगी और ये मैटर जो है फ्राइडे को लग कर और दिवाली के बाद इसका डेट मिलेगा। ठीक है, आप इस चीज़ को नोट कर लीजिए, नहीं नोट करना है तो आप कोई बात नहीं, ये मुद्दा कल नहीं सुना जाएगा और अगली डेट इसकी फ्राइडे को मिलेगी। फ्राइडे की डेट की सुनवाई के बाद मैटर जो है दिवाली के बाद टाई अप होगा। ठीक है, तो मेरी जो कल की आने वाली वीडियो है जिसके बारे में सभी टीमों का खुलासा कर दूंगा कि किसने क्या किया है, कौन क्या करना चाह रहा है, उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी मेरे वीडियो हैं वो बिल्कुल स्पष्ट हैं कि आखिर है क्या। उन सब चीज़ों की वीडियो की जानकारी के लिए आप बेल आइकन को प्रेस कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।